नमस्कार दुस्तों, mental health को कैसे improve किया जाए? कहने में तो ये बहुती easy होता है कि positive सोचो, अच्छा खाओ, healthy खाओ, workout करो, ये सब आपने हर जगा सुना होगा पड़ा होगा और mental health को कैसे improve करने के लिए काफी videos भी देखे होंगे आपने लेकिन कोशिश यही रहेगी कि इस video के end तक आते आते, आपको mental health पर और videos देखने की ज़रुरत ना पड़े मतलब कि ये आपका आखरी video हो और अपने personal experience से बता रहा हूँ, जब six weeks का bedress चल रहा था, तब मुझे mental health भाला trigger हुआ तो सोचा, इस problem से काफी लोग deal कर रहे होंगे वहाँ से मुझे इस video का idea है First point है, be your first priority, आपकी first priority अपने आपको रखो Simple सी बात है, garden जितना beautiful होगा, उतनी ही butterflies उस पर आएंगी अगर garden ही अपने आपको सुन्दर नहीं बनाएगा, तो कोई तितनी क्यों ही आएगी And जब हम अपने आप पर ध्यान देते हैं, अपने आप पर focus करते हैं, तब ये दुनिया भी आप पर ध्यान देती है और focus तुनोची से करेगी और आपकी बात भी सुनेगी और simple सा example है, अगर विराट कोली ने अपने आप पर ध्यान नहीं दिया होता, तो आज हमें विराट कोली देखने को मिलता नहीं न, उसने priority दी अपने passion को और focus भी उसी पर किया और जब आप पूरे दिल से कोई चीज़ करते हो, तो ये mental health issues भी आप से दूर रहते हैं because आप internally glow करते हो without any external makeup number two, love biceps not breakups, हमारा सबसे बड़ा asset पता है क्या है, बताओ comment में क्या है हमारा सबसे बड़ा asset है हमारी body और इससे बड़ा asset कुछ नहीं हो सकता जब तक है जान, जितनी करोगे इसकी परवा, उतनी ही खाने को मिलेगी मेवा मतलब कि अपने आपको physically strong बनाओ, muscles नहीं बनाने, running पर चले जाओ, walk पर चले जाओ, swimming कर लो लेकिन कोई छोड़ कर चला गया, उसके चक्कर में drink and smoke का भाना मत लगाओ और body को abuse भी करना बंद करो, I know हो सकता है, यहां लोग ये भी बोलेंगे, अरे कौन सा किसी के पापा के पैसो की पी रहे हैं, अपने पैसो की पी रहे हैं, लेकिन मेरे दोस्त, जाने वाला तो आपको देखो छोड़ कर चला गया, कल जब आपकी body साथ नहीं दे रही होगी, तो वो लोग वापस नहीं आएंगे आपकी care करने के लिए, तो थोड़ा physique बना लोगे, lean हो जाओगे, तो दूसरी वाली के आने के chances बढ़ जाएंगे, और आप attractive भी बन जाओगे, और कपड़े से लेकर confidence तक सब आप पर अच्छा लएगा और आपकी body पर अच्छा लएग लेकिन अपनी life में ये जुरूर figure out कर लेना कि toxic and negative लोग कोन हैं, बस यही लोग हैं जो आपके mental health से खेलवाल कर रहे हैं, I know आपको realize नहीं होगा, लेकिन एक activity करने से ये आपको बहुत easy हो जाएगा, पिदम पानी की ज़रा, कि करना क्या है आपको एक paper पर उसका नाम लिख चीजे लिखनी है, और दूसरी साइड पर पता है क्या लिखना है, negative चीजे, बस यही आपको पता लग जाएगा कि कौन person आपकी life में कितनी value add कर रहा है, और कौन आपकी कितनी energy drain कर रहा है, बोलो कुछ मत, बस चुप चाप देखो उनके actions पर नजा रखो, और जब आप life से negative चीजे निकालते हैं, then automatically आप positive को attract करते हैं, और इससे number 4 point आता है, वो है manifestation, आप manifestation में believe करते हो या ना, बट ये सब काम करता है, आपका believe system इतना strong होना चाहिए, जैसे एक बार एक आदमी परिशान होता है, then suddenly उसे एक दूसरा आदमी मिलता है, और उसे एक करोड का check देता है और कहता है, कि जाओ इसे cash करा लेना, अब bank में जाने के बाद, star बोलता है, कि हाँ ठीक है ठीक है, हम इसको cash करा देंगे, ये amount बड़ा है, तो इसमें आपको 10 दिन का wait करना पड़ेगा, अब सोचो, उसके पास वो पैसा नहीं है, लेकिन उसका जो चलने फिरने का attitude है, level है वो एक करोड़ वाला हो जाता है, वो क्यों? क्योंकि उसके पास वो belief system है, अब उसके पास पैसे तो नहीं है, लेकिन attitude वो वाला आ जाता है, और उसको आने में 10 दिन लगेंगे, तो ऐसे ही manifestation काम करती है, manifestation से related एक मेरी भी story है, मेरा हमेशा से मनता कि plane में, first time मैं तब ही बठ national flight, अब एक better mental health के लिए, better mindset and positive attitude चाहिए, तो आपको ऐसा सोचना पड़ेगा, कि आपके अंदर वो energy है, और वो magnet आप ही है, जो औरों की good vibes को attract करे, manifest करे, जो भी आपके goals है, dreams है, desires है, daily उन्हें ऐसी जगा लिखे, कि जहां आप morning में उठे, तो वो आपके सामने हो, और सोते time भी आपके सामने हो, I know ये बहुत ही फालतू का काम लग रहा होगा आपको, कि इससे mental health कैसे improve होगी, एक बार इसे 30 days के लिए करके देखो, फिर इसी वीडियो पर वापस आकर, जो भी आपके अंदर changes है, वो मुझे comments में ज़रूर बताना, अब इससे आते हैं, number 5 पर, don't just deal with stress, पहले तो ये figure out करना बहुत जरूरी है कि stress की वज़ा क्या है, positive रहने से, बात करने से, stress free बाते करने से, अगर हो रहा होता, तो आप कब के stress free हो चुके होते, so ये नया जमाना है, तो इसको नए तरीके से deal करना होगा, अब ध्यान से के activity में बताने वाला हूँ आपके ल stress लेने से क्या benefit होने वाला है, और अगर आपके हाथ में इस situation को change करने की power होती, तो आप क्या करते, और इसके बाद लेको, इसका conclusion क्या है, अब जो stress होता है, उसका main reason ये होता है कि काम ना करने से, जैसे कोई college project है, या office project है, लोग task नहीं कर रहे हैं, इसलिए stress ले रहे हैं, और stress की वज़ा काम का ना करना होता है, और जब आप काम कर रहे होते हैं, तो आप busy हो जाते हैं, और stress के लिए आपके पास time नहीं होता है, और आज की date में stress होना बहुत ही common सी बात हो गई है, और मैं अपनी बात करूँ, तो मुझे जब होता है, तो पहले मेरे बात सबसे प बट दीरे दीरे practice से आएगा, जब आप लिखना start करेंगे, because अपने आपको mentally strong बनाना वैसा ही है, जैसे अपने आपको physically strong बनाते हैं, एक दिन से बिल्कुल नहीं होता, but you need to practice it daily, तब जाकर आप noise को clear करेंगे, और जो clear message है, उसको आसानी से सुन पाएंगे, इससे आते हैं, किसी ने कुछ बोला, तो किसी ने बहुत कुछ बोला, हर चीज को इतनी importance देनी नहीं होती, हर चीज पर इतना react करना जरूरी नहीं होता, sometimes आपको एक कान से लेकर तूसरे कान से निकालना होता है, और जो आपका time है बहुत ही limited है, एक बार गया तो ये वापस नहीं आएगा एक बार को खोया हुआ पैसा वापस जरूर आ सकता है, लेकिन जो खोया हुआ टाइम है वो आपस नहीं आएगा, I know जब बैंट बज रही होती है, तब नहीं धियान रहता है इन सब का, बट एक दिन से आप अपने thoughts को चेंज नहीं कर सकते, ये सब होता है practice करने से, अपने शरारत करनी होती है, और आपको बस short term pleasure में involve करके वहाँ से चला जाता है, और जिसने इस मन को control कर लिया, और इसकी सुननी बंद कर दी, तो उसको इस दुनिया में कुछ भी अचीव करने से कोई नहीं रोख सकता, और ये मन कैसे control होगा, इसके बारे में बात करेंगे हम next point मे जो की है, chase goals but not butterflies, according to one of the prominent research from unknown place, ये पाया गया कि mental peace disturbed होने का सबसे बड़ा कारण था, बाबू ने सही टाइम पर थाना नहीं थाया, वेल, जोक सापाट, आपने ये बात को observe किया होगा कि mental peace disturbed होती है लोगों की वज़ा से, हमारे baseless thoughts की वज़ा से and unimaginary situations को imagine करने की वज़ा से लेकिन personal experience से बता रहा हूँ, जब आप अपने goals को chase करते हैं, तब आपके पास fall to logo के लिए time बिलकुल नहीं बसता, because आप तो अपने goals को achieve करने में busy हो जाते हैं, और जो बंदा या बंदी busy होते हैं and concerned होते हैं अपने health goals, career goals या academic goals को लेकर, फिर लोग उनके पीछे आते हैं, क्योंकि वो butterflies के पीछे नहीं भाग रहे होते, उल्टा ऐसा कुछ बनाते हैं कि butterflies उनके garden में खुद बखुद चल कर आती हैं, और goals के पीछे भागने से आप बेवजा चीजों की tension नहीं लेते और ना ही stress लेते हैं, और इसका सबसे बड़ा reason है, जब आप tension भी लेते हैं या stress अपनी life को next level पर ले जाने की बात कर रहता है, सब कुछ सोच रहे होते हैं, क्योंकि इतिहास गवा है, बदलाव ज़रूरी है, और life में ऐसे goals set करो, इतना aim बढ़ा के रखो अपना, कि जब achieve करने के रास्ते पर निकलो, तो लोग भी कहें कि बंदे में दम है boss, और जिसको नहीं पता कि मेरे goals क्या हैं, तो अपने पूरे दिन को audit करो, किसी एक ऐसी कोई चीज तो निकल कर आएगी, जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद होगी, जिस field में आपको number one बनना होगा, और ये कैसे पता चलेगा, आपको 24 hours आपको audit करने से अपने life के, उसके बाद आपको समझ जाएगा कि आपका goal क्या है, अपनी life का, क्योंकि ये सब करने से एक self satisfaction मिलती है, जो mental peace के लिए बहुत थी फायदेमंद है, इससे पहुंचते हैं, number eight पर, say no to rat race, मुझे business करना है, लेकिन कब start करना है, नहीं पता, क्या करना है, नहीं पता, लेकिन जब account में salary वाला message आ आफस में पहुंच जाना है, शाम को घराते टाइम, रील्स में motivation ढूंड कर रात को दरतान कर सो जाना है, और फिर next day से same life start हो जाती है, it's more like another rat race, life में कुछ भी अचीव करने का रास्ता, आपके 24 घंटे में, आप अपने time को कैसे spend करते हैं, उसी में छुपा होता है, जब आ rat race के trap से बाहर निकलना इतना easy नहीं होता, लोग आपको drag करेंगे, जब आप discipline में जाने के कुशिश करेंगे, तो in discipline होने के काफी chances पैदा होंगे, consistency को build करने के कुशिश करेंगे, तो काफी लोगों से goodbye हो जाएगा, लेकिन vision आपका strong रहेगा, तो success आज नहीं, तो कल आपक होती है, जब आपको life में कुछ करना होता है, लेकिन आप action लेने की बजाए, stress लेना start कर देते हैं, so action is important with consistency, इसे पहुंसते हैं, number 9 पर, peace is not on mountains और on beaches, मन की शानती के लिए आप mountains या बीच पर जाते हैं, लेकिन mentally condition तो वही रहेगी है, आपकी, जब तक आप अपनी problem से stress की roots क अटाक नहीं करोगे, उनको पहचान होगे नहीं, तब तक change आपको कैसे देखेगा, तो mental health improve, place change करने से नहीं, problem की roots को attack करने से बेटर होगी, और ये identify कर लोगे आप, जब आप paper और pen वाली activity करोगे, और इस बात का ध्यान रगना, चाहें आप मसूरी जाओ या मनाली, तब तक आपका mental, जो जिस वज़ा से आप disturb हैं, उस पर काम नहीं करोगे, तो ये places आपके temporary चीज़े हो जाएंगी, आपने कुछ दिन के लिए घूमने चले गए, फिर वापस से तो आप उसी जगा आ जाओगे, पांस दिन की शान्ती उसके बाद फिर सेम चीज, तो बेटर ये रहेगा, जो आपका stress है, उसकी वज़ा क्या उसको तब तक आप जानोगे नहीं, तब तक आपको शान्ती नहीं मिलेगी, इस से पहुंसते हैं number 10 पर, care about what you do, not what they think, सबसे बड़ा है रोग, क्या कहेंगे, लोग, और लोगों को तो कहना है, कि भाई साब, arrangement तो बहुत लेकिन शाही पनीर में पनीर ही missing था, जब तक आप अपनी opinion का value नहीं करोगे, और लोगों की opinion की परवा करोगे, तब तक आप अपने आपको कोशते रहोगे, और अपने आपको ही roast करते रहोगे, opinion लेनी भी है, तो उन लोगों से लो, जो वो सब achieve कर चुके हैं, या फिर उ आपके आस-पास का circle अच्छा होना बहुत ज़रूरी है, mental peace हो या mental health, सब आप control कर सकते हैं, जब आप problems की roots पर focus करते हैं, मिलते हैं, नेक्स वीडियो में बहुत बहुत धिन्नेवाद,